जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार the logical science में। मैं हूं आलोक सिंह आतिश और आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ALP and technician science express के पांचवें क्लास की। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सबों को मालूम है कि ALP and technician science express में हम लोग 2018 के ALP के CBT वन में जो Science क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। और मेरे मित्र, ये जो डिस्कशन आपका चल रहा है वो आपका शिफ्ट वाइज डिस्कशन चल रहा है। और मेरे मित्र, आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग वैसे ही एक और शिफ्ट के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो आपके आगामी ALP एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि आज के इस सेशन का जो भी क्वेश्चन है उसका पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा, ये हमारे telegram group से मिल जाएगा, जिसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप वहां से जाकर के आज के इस सेशन के पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हैं। बहरहाल आइए अपने सेशन की शुरुआत करते हैं और चलते हैं पहले क्वेश्चन की। मेरे मित्र, आपका जो पहला क्वेश्चन है आज के इस सेशन का, क्वेश्चन नंबर वन, आपसे क्या पूछा जा रहा है? आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। ऑप्शन है सोडियम हाइड्रोक्साइड की क्षारीय प्रकृति सोडियम आयनों की उपस्थिति होती है। ध्यान में रखिएगा, थोड़ा सा मिसफॉल्ट है यहाँ पे, क्षारीय नहीं होगा, ये गलत है, यहाँ पे क्षारीय होगा। क्या होगा? क्षारीय होगा। और यहाँ पे जो NiOH की बात की जा रही है ये NaOH, ठीक है, तो इसको आप लोग थोड़ा सा सुधार कर लेंगे। आपसे ये कहा जा रहा है पहला ऑप्शन में कि सोडियम हाइड्रोक्साइड की प्रकृति सोडियम आयनों की उपस्थिति से होती है। दूसरा ऑप्शन में कहा जा रहा है कि गैर मेटालिक ऑक्साइड प्रकृति में अम्लीय होते हैं। तीसरा है नींबू में साइट्रिक अम्ल होता है। और चौथा है फेनोलेप्थिलिन साबुन के घोल में गुलाबी बन जाता है। क्या होगा इसका आंसर? <coughs> मेरे मित्र, आप सभी ध्यान में रखिएगा कि आपका जो इस शिफ्ट का क्वेश्चन है वो बिल्कुल ही इजी लेवल का क्वेश्चन है। और अगर आपने थोड़ा सा भी तैयारी करा है, पहले से आपका Science का बैकअप है, तो आज के इस शिफ्ट को, आज के इस शिफ्ट के क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कोई टाइम नहीं लगेगा। बहुत ही सरल सा क्वेश्चन करा जा रहा है कि इस चारों स्टेटमेंट में से आपको गलत कथन चुनना है। आप कहोगे कि गुरुजी अगर हम पहले ऑप्शन की बात करें तो हमारे पहले ऑप्शन में NaOH कहा जा रहा है और NaOH हम सबों को मालूम है कि ये एक प्रकार का बेस होता है और कोई भी पदार्थ बेस तब कहलाता है जब उसमें क्या होता है सर, OH माइनस आयन होता है। तो किसी भी बेस की यानी कि किसी भी क्षारीय पदार्थ की प्रकृति उसके OH माइनस आयन से होती है, उसके हाइड्रोक्सिल ग्रुप से होती है, ना कि उसके अदर जो टर्म होते हैं उनसे होती है। जैसे कि किसी भी फॉर्मूला में हम लोग बात करते हैं तो दो पार्ट होते हैं, एक पॉजिटिव रेडिकल्स के रूप में होता है, दूसरा नेगेटिव रेडिकल्स के रूप में होता है। तो ये जो हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड है, बेशक इसके भी दो पार्ट होंगे मेरे मित्र, Na प्लस और OH माइनस। लेकिन आप सभी क्या कहते हैं कि गुरुजी हम लोगों ने पढ़ा है कि एसिड वो सब्सटेंस होता है जिसमें H प्लस आयन होता है और बेस वो होता है जिसमें OH माइनस आयन होता है। तो चाहे हमारा NaOH हो या फिर हमारा CaOH हो या फिर हमारा हो, ये सभी बेस हैं, भस्म हैं, इस वजह से इन सभी में क्या है, OH माइनस आयन है। जबकि आपके पहले स्टेटमेंट में कहा जा रहा है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड की क्षारीय प्रकृति सोडियम आयनों की उपस्थिति से होती है, आप कहेंगे बिल्कुल ही गलत है और यही आपकी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। क्या है? तो सर आपको गलत कथन चुनना है और पहले ही ऑप्शन में आपको गलत स्टेटमेंट मिल गया। आप कहेंगे सर बाकी के जो तीन स्टेटमेंट है आइए डिस्कस कर लेते हैं। चला जी दूसरे ऑप्शन में कहा जा रहा है कि गैर मेटालिक ऑक्साइड प्रकृति में अम्लीय होते हैं। भाई मेरे आप सबों को मालूम है कि मेटल हो या फिर नॉन मेटल हो, मेटल हो या फिर नॉन मेटल हो, दोनों ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा, क्या बनाएगा सर? अपना अपना ऑक्साइड बनाएगा। यानी कि अगर मेटल अगर मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है तो आप कहेंगे गुरुजी ये मेटल ऑक्साइड बनाएगा। क्या बनाएगा? मेटल ऑक्साइड। और अगर नॉन मेटल और अगर नॉन मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है तो आप कहेंगे गुरुजी ये नॉन मेटल ऑक्साइड बनाएगा। क्या बनाएगा? नॉन मेटल ऑक्साइड बनाएगा। चला जी आप सबों को मालूम होगा कि अगर हम लोग बात करते हैं किसकी, मेटालिक ऑक्साइड के प्रॉपर्टीज की, यानी कि धात्विक ऑक्साइड के प्रकृति की, तो आप सभी कहते हैं कि गुरुजी जो मेटल के ऑक्साइड होते हैं उसकी प्रकृति क्षारीय होती है। मेटल के ऑक्साइड जो होते हैं उसकी प्रकृति क्षारीय होते हैं, और जो नॉन मेटल की ऑक्साइड होती है उसकी प्रकृति कैसी होती है? आप कहते हैं कि गुरुजी अम्लीय होती है। कैसी होती है सर? अम्लीय होती है। मेरे मित्र क्या कहा जा रहा है कि गैर मेटालिक ऑक्साइड प्रकृति में अम्लीय होते हैं, ये भी तो स्टेटमेंट सही है ना, यानी कि गैर मेटालिक कहा जा रहा है मतलब नॉन मेटल की बात कहा जा रहा है। तो आप कहेंगे सर नॉन मेटल का ऑक्साइड तो अम्लीय प्रकृति के होते ही हैं और मेटालिक ऑक्साइड क्षारीय प्रकृति के होते हैं, तो इस हिसाब से हमारा जो दूसरा स्टेटमेंट है ऑप्शन का वो क्या है, सही है। ध्यान देंगे। तीसरा स्टेटमेंट है कि नींबू में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। आप कहेंगे सर जितने भी खट्टे फल होते हैं they all contain citrus, they all contain citric acid. जितने भी साइट्रस फ्रूट हैं, साइट्रस फ्रूट बोले तो खट्टा फल, इन सभी में क्या होता है सर, साइट्रिक एसिड होता है। तो भाई मेरे आपका तीसरा स्टेटमेंट भी क्या है सर, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है फिनोलेप्थिलीन साबुन के घोल में गुलाबी बन जाता है, बिल्कुल सही है सर। आप सबों को मालूम है कि फिनोलेप्थिलीन यहाँ पे क्या है, आप कहेंगे सर एसिड बेस इंडिकेटर। क्या होता है एसिड बेस इंडिकेटर? आप कहिएगा कि गुरुजी, गुरुजी वैसा पदार्थ जो किसी भी जो किसी भी विलयन की अम्लीयता और क्षारकता को बताता है उसे अम्ल क्षार सूचक कहते हैं। और फिनोलेप्थिलीन क्या है? अम्ल क्षार सूचक है। किस प्रकार का, प्राकृतिक या कृत्रिम? आप कहेंगे सर ये सिंथेटिक है, मतलब क्या संश्लेषित है, इसको हम लोग क्या कर सकते हैं सर, लैब में तैयार कर सकते हैं। और हम सबों को मालूम है कि फिनोलेप्थिलीन एसिड के साथ कलरलेस हो जाता है, कोई रंग नहीं देता है, लेकिन फिनोलेप्थिलीन बेस के साथ क्या करता है सर, पिंक कलर देता है। भाई मेरे आपके घर में जो साबुन यूज होता है, आपके घर में जो कॉलगेट यूज होता है।
ये सब के सब क्या होते हैं सर? बेसिक नेचर के होते हैं। तो यहाँ पे फिनोलेप्थिलीन साबुन के घोल में गुलाबी बन जाता है अगर ये कहा जा रहा है तो क्या बुराई है? आप कहेंगे कोई बुराई नहीं है। मतलब ये सर बी, सी और डी तीनों ऑप्शन हमारा सही था, सिर्फ और सिर्फ गलत स्टेटमेंट सोडियम हाइड्रोक्साइड वाला था। तो सही आंसर हमारा कौन लेके जाएगा? आप कहेंगे option number A is the right answer of this. मेरे ख्याल से आप समझ पाए होंगे। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, बड़ा ही सरल सा सवाल। आपसे कहा जा रहा है कि निषेचन के परिमाण स्वरूप किस एक का निर्माण होता है? अंडाशय, युग्मक, रोगाणु कोशिका, युग्मज। क्या कहिएगा कि गुरुजी अंडाशय ये तो अंडा उत्पादित करने वाला जगह है, ये यहां से क्या होता है? अंडा उत्पादन होता है। यहां पे युग्मक गैमेट की बात की जा रही है। तो मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि अगर हम लोग बात करते हैं मेल की और अगर हम लोग बात करते हैं फीमेल की, तो आप सभी को मालूम है कि मेल के बॉडी से क्या रिलीज होता है? आप कहते हैं स्पर्म। फीमेल के बॉडी से क्या रिलीज होता है गुरुजी? ओवा, या इसी को हम लोग ओवम कहते हैं। ध्यान में रखिएगा, स्पर्म को क्या बोला जाता है? स्पर्म को मेल गैमेट बोला जाता है। स्पर्म को क्या बोला जाता है? Male gametes. ओवम को क्या बोला जाएगा सर? फीमेल गैमेट्स बोला जाता है। और भाई मेरे आप सभी ध्यान में रखना क्या कि sir when the male gametes and female gametes are diffuse together then they form zygote. तब ये क्या फॉर्म करता है? युग्मज फॉर्म करता है। और मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखना, the process of diffusion the sperm and ovum is known as fertilization. यानी कि वैसा प्रोसेस जिसमें स्पर्म और ओवम एक दूसरे के साथ डिफ्यूज होता है उसको हम लोग निषेचन यानी कि फर्टिलाइजेशन कहते हैं। और फर्टिलाइजेशन के उपरांत क्या बनता है सर? युग्मज बनते हैं यानी कि जाइगोट बनता है। तो सही आंसर क्या होगा सर? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या पूछा जा रहा था कि निषेचन के परिणाम स्वरूप, फर्टिलाइजेशन के परिणाम स्वरूप, फर्टिलाइजेशन में क्या होगा? Male gamete female gamete diffuse होगा, क्या बनेगा सर? जाइगोट बनेगा। मेरे मित्र रोगाणु कोशिका, इसको हम लोग जर्म सेल भी कहते हैं, यानी कि वैसा सेल जिससे क्या होता है सर, तो सर कोई रोग उत्पन्न होता है। या मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे स्पर्म ओवम को सर बायोलॉजिकली हम लोग जर्म सेल के रूप में भी क्या करते हैं तो सर टर्म करते हैं। ये चीज भी आप ध्यान में रखेंगे। आप कहेंगे चलो सर इस क्वेश्चन में तो कुछ था ही नहीं, तो मेरे मित्र नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। बड़ा ही सरल सा क्वेश्चन, मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर आपके पास थोड़ा सा भी साइंस का बैकअप है तो alp के इस शिफ्ट के क्वेश्चन को आप ऐसे ही धूरा उड़ा देंगे। क्या कहा जा रहा है कि किसी विद्युत परिपथ में एक घंटे के लिए एक किलोवाट शक्ति का प्रयोग करने पर विद्युत ऊर्जा की खपत की मात्रा एक किलोवाट घंटा होती है। बिल्कुल सही बात है, इसे मूल में दर्शाएं, मतलब एक किलोवाट घंटा कितना जूल होता है। आप कहिएगा सर जी एक के डब्ल्यू एच जो है, एक के डब्ल्यू एच जो है वो 3.6 point six into ten to the power six joule के बराबर होता है। चला जी ध्यान में रखना कि एक के डब्ल्यू एच को ही क्या बोला जाता है सर, एक यूनिट भी बोला जाता है और मेरे मित्र अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि एक यूनिट में कितना जूल ऊर्जा खपत होगी, आप कहेंगे 3.6 point six into ten to the power six joule. तो चला जी सही आंसर आप कहिएगा option number B is the right answer of this question. आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपसे कहा जा रहा है कि कैल्शियम फॉस्फेट का आणविक सूत्र क्या होगा। मेरे मित्र C A three P O four whole three नहीं होगा, C A P O four whole two नहीं होगा sir, C A three P O four whole two बिल्कुल सही आंसर है, ध्यान में रखेंगे। इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है, इसके लिए कोई कंसेप्ट नहीं है, फॉर्मूला आपको याद रखना होगा। मेरे मित्र हम आपको इतना बता सकते हैं कि चेला जी ये जो कैल्शियम फॉस्फेट है ये आपके टूथ के इनामेल में पाया जाता है। कहां पे पाया जाता है सर? टूथ के इनामेल में पाया जाता है। और मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि when the phosphoric acid when the phosphoric acid reacted with calcium hydroxide then they form calcium phosphate and water. आप कहेंगे रिएक्शन कैसा होता है, तो मेरे मित्र ध्यान में रखिएगा कि अगर हम लोग फॉस्फोरिक एसिड की बात करते हैं तो H three P O four कहते हैं। क्या कहते हैं? H three P O four. जब ये रिएक्ट करेगा किसके साथ गुरुजी? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड C A O H हो, C A O H whole two के साथ क्या बनाएगा? C A three P O four, C A three P O four whole two plus H two O बनाएगा। तो आप सभी ये भी ध्यान में रखिएगा क्या कि जब फॉस्फोरिक एसिड कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया करेगा तो क्या बनाएगा? Calcium phosphate, formula C A three P O four whole two, और साथ में क्या होगा सर? वाटर रिलीज होगा। कैल्शियम फॉस्फेट कहां मिलेगा? हमारे टूथ के इनामेल में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बड़ा ही सरल सा क्वेश्चन है। एक रेलगाड़ी एक समान गति से 50 सेकंड में 338 मीटर की दूरी तय करती है, इसकी गति क्या होगी? <laughs> आप कहेंगे सर बच्चा वाला क्वेश्चन है, S इक्वल टू डी बटा टी लगाएंगे, डी कितना है 338 मीटर और बटा 50 सेकंड लगा देंगे। मेरे मित्र आप सभी इसको सॉल्व करके आंसर जरूर बताइएगा कि आपको कितना आंसर आ रहा है और इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, बड़ा ही सरल सा क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि Ag और Cl माइनस के, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे Ag प्लस होगा, Ag प्लस और Cl माइनस के संयुक्त होने पर बनने वाला यौगिक क्या है? आप कहेंगे सर AgCl, इसी को क्या बोला जाता है गुरुजी? इसी को सिल्वर क्लोराइड बोला जाता है। क्या बोला जाता है? सिल्वर क्लोराइड बोला जाता है। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे कि ये जो सिल्वर क्लोराइड है, ये जो सिल्वर क्लोराइड है, इसको जब आप सूरज के उपस्थिति में रख देते हैं तो ये सिल्वर और क्लोरीन में डिकम्पोज हो जाता है। और मेरे मित्र आपसे सवाल पूछा जाता है क्या कि सिल्वर क्लोराइड को सनलाइट के उपस्थिति में रखने पर सिल्वर क्लोराइड का सिल्वर और क्लोरीन में डिकम्पोज हो जाना निम्नलिखित में से कौन सी रिएक्शन का उदाहरण है? तो आप सभी कहेंगे ये फोटोलाइटिकल डिकम्पोजिशन का क्या है उदाहरण है, यानी कि प्रकाश वैद्युत अपघटन का उदाहरण है। तो ये चीज भी आप ध्यान में रखेंगे कि AgCl का, AgCl का एजी यानी कि सिल्वर और क्लोरीन में टूट जाना किसका उदाहरण है? तो सर प्रकाश वैद्युत अपघटन का उदाहरण है। मैं यहां पे लिख ही दे रहा हूं कि AgCl का Ag एवं Ag एवं Cl में Cl में डिकम्पोज हो जाना, Ag एवं Cl में डिकम्पोज हो जाना कौन सी अभिक्रिया है? आप सभी याद रखना फोटोलाइटिकल डिकम्पोजिशन है। फोटोलाइटिकल डिकम्पोजिशन है। कौन सी है सर? फोटोलाइटिकल डिकम्पोजिशन है। मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे, सिल्वर क्लोराइड, सिल्वर ब्रोमाइड, इन सभी का उपयोग हम लोग फोटोग्राफी में करते हैं। साथ ही ध्यान में आप ये भी रखना कि अगर हम लोग बात करते हैं AgI सिल्वर आयोडाइड की, इसको क्या पढ़ते हैं सर? सिल्वर आयोडाइड पढ़ते हैं। तो मेरे मित्र आप सभी ध्यान में रखेंगे कि ये जो सिल्वर आयोडाइड है ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? कृत्रिम वर्षा के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाए कि कृत्रिम वर्षा के लिए निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक जिम्मेदार है, आप कहेंगे सिल्वर आयोडाइड। क्या कहेंगे? सिल्वर आयोडाइड। और साथ ही किसी भी फॉर्मूला में किसी भी फॉर्मूला में पहला पार्ट धनात्मक होता है, दूसरा पार्ट ऋणात्मक होता है। AgCl में Ag प्लस होगा, Cl माइनस होगा। अगर इस टाइप से सवाल जब भी पूछा जाएगा मेरे ख्याल से आप उसका आंसर 100% दे पाओगे। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात। कहा जा रहा है कि वास्तविक प्रतिबिंब पाने के लिए एक वस्तु 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी हुई है, दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी क्या होगी? चेला जी ये आपका एक अवतल दर्पण है, ये आपका एक अवतल दर्पण है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आप कहेंगे सर अवतल दर्पण है तो मुख अक्ष भी होगा, बिल्कुल होगा चेला। यहाँ पे क्या होगा? आप कहिएगा सर जी ध्रुव होगा, यहाँ पे फोकस होगा, चेला यहाँ पे वक्रता केंद्र होगा। क्या कहा जा रहा है? वास्तविक प्रतिबिंब पाने के लिए एक वस्तु 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी हुई है। चेला P से लेकर के F तक की दूरी कितनी? 20 सेंटीमीटर। ये क्या है सर? फोकस दूरी है। भाई मेरे कहा जा रहा है क्वेश्चन में कि 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी हुई है वस्तु, मतलब 20 से यहां आएंगे तो सर 10, यहां मान लेते हैं 10, तो हमारा ऑब्जेक्ट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कहां पे रखा हुआ है सर? 30 सेंटीमीटर की दूरी पे। तो भाई मेरे ये इसको हम लोग 30 सेंटीमीटर कह दें, आप कहेंगे बिल्कुल। आप क्या कहेंगे कि गुरुजी अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन, चिन्ह परिपाटी के अनुसार हम लोग यू क्या कहेंगे? आप कहिएगा सर माइनस तीस सेंटीमीटर का है, तो सर प्रतिबिंब दूरी हो या वस्तु दूरी हो या फिर फोकस दूरी हो, दर्पण के ध्रुव से मापी जाएगी और ध्रुव के दिशा में आ रही है तब तो धनात्मक होगा, ध्रुव के दिशा के विपरीत चलेंगे तो सर ऋणात्मक होगा। भाई बा ये जब वस्तु दूरी नापोगे ये ध्रुव से इधर ना होगे तो आपतित प्रकाश की दिशा होगी चला ये, आ जा रहे हो इधर तो विपरीत ना है, तो आप कहिएगा सर ऋणात्मक लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ध्यान से कि एफ हमारा क्या होगा, आप कहेंगे अवतल दर्पण के लिए तो सर माइनस होगा। क्या निकालना है चला आपको? सर हमको भी निकालना है, नहीं निकलेगा। आप कहिएगा सर दर्पण सूत्र वन बटा एफ इक्वल टू वन बटा भी प्लस वन बटा यू से।
वन बटा एफ क्या होगा, एक बटा माइनस बीस। वन बटा भी तो निकालना है चला, वन बटा यू क्या है, तो सर एक बटा माइनस तीस, सॉल्व कीजिए ना, एक बटा माइनस बीस इक्वल टू क्या हो जाएगा सर, वन बटा भी प्लस माइनस सर माइनस एक बटा तीस, माइनस एक बटा बीस ये इधर आएगा तो प्लस एक बटा तीस हो जाएगा चला, वन बटा भी तीस और बीस का एलसीएम साठ होता है, बीस तिया साठ, तीस दूना साठ, वन बटा भी क्या कहोगे गुरुजी, प्लस माइनस माइनस होगा, माइनस साइन रहेगा, माइनस वन बटा साठ इक्वल टू वन बटा भी, ये क्या हो जाएगा भी इक्वल टू माइनस साठ सेंटीमीटर। मेरे मित्र आप कहेंगे सर प्रतिबिंब दूरी में, प्रतिबिंब दूरी में ऋणात्मक साइन लग रहा है, मतलब प्रतिबिंब हमारा नीचे की ओर बन रहा है सर, और इसी साइड बन रहा है, पीछे बनता अवतल दर्पण में तो कहते काल्पनिक, तो आगे बन रहा है, कहेंगे सर वास्तविक है। चला जी वो नहीं पूछा जा रहा, आपसे पूछा जा रहा है प्रतिबिंब दूरी क्या है, आप कहिएगा sir option number A right answer है, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। बात करते सर अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन बड़ा ही सरल सा, निम्न में से सबसे बड़े आकार का परमाणु कौन सा है? भाई मेरे आप सबों को जब भी इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा ना तो थोड़ा सा लॉजिक लगाना होगा। आप कहोगे कि सर ऑप्शन है aluminium, silica, sorry sulphur, silicon and phosphorus. मेरे मित्र आप सबों को मालूम है कि एल्युमिनियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, एल्युमिनियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? आप कहोगे गुरुजी एल्युमिनियम का एटॉमिक नंबर तेरह होता है। चला सल्फर का कितना होगा? आप कहोगे सर सोलह होता है। सिलिकॉन का आप कहोगे गुरुजी चौदह होता है। फास्फोरस का चला पंद्रह होता है। मेरे मित्र अगर हम आपको ये कहें, अगर हम आपको ये कहें कि अगर हम बात करेंगे वर्ग तेरह की, तो आपके दिए गए ऑप्शन में से कौन सा तत्व वर्ग तेरह में होगा? आप कहिएगा सर एल्यूमिनियम। का है? तो आप कहेंगे सर इसका जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो तीन है, और जनरली हम लोग कहते हैं सर दस प्लस तीन कैसे करते हैं, मैंने आपको बताया है। आप कहेगा सर हमको याद है वर्ग तेरह में आप एल्युमिनियम को रखो। अब यहां पे वर्ग चौदह की बात करेंगे तो आप कहेंगे सर वर्ग चौदह में जो है वो सिलिकॉन रखा जाएगा, और अगर हम वर्ग पंद्रह की बात करेंगे तो आप कहेंगे वर्ग पंद्रह में फास्फोरस रखा जाएगा, और मेरे मित्र अगर हम वर्ग सोलह की बात करेंगे तो आप कहेंगे सर वर्ग सोलह में जो है हमारा सल्फर रखा जाएगा। मेरे मित्र ताज्जुब की बात यह है कि इन सभी तत्वों का ग्रुप भले ही अलग अलग है, लेकिन ये सभी एक ही आवर्त में है। आप कहिएगा ये कैसे आप जान लिए, इसका मतलब आप आंसर रट के आए हैं। ये चला ध्यान देना कि यहां पे एल्यूमिनियम का atomic mass sorry atomic number तेरह है, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे, यानी कि इसके किसी एक कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, आप क्या कहेंगे टू एन स्क्वायर के अकॉर्डिंग चलिए सर, और उतना ज्यादा माथा पच्ची मत कीजिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कक्षा के बेस पे दो आठ तीन कहिएगा, कई गो कक्षा चला तीन गो, तो किसी भी तत्व में जितनी कक्षा वो उतने ही आवर्त में पाया जाता है। तो सर आपका एल्यूमिनियम तीसरा आवर्त में पाया जाएगा। बात करो सर सल्फर, कहोगे सर कॉन्फ़िगरेशन दो आठ छह, इसमें भी तीन कक्षा तीसरे आवर्त में पाया जाएगा। दो आठ चार, इसमें भी तीन कक्षा सर तीसरे आवर्त में पाया जाएगा। दो आठ पांच, इसमें भी तीन कक्षा।
सर ये भी तीसरे आवर्त में पाया जाएगा। मतलब क्या हुआ कि this all elements are belongs to the, this all elements are belongs to the third period. ये किस, कहां से बिलोंग कर रहा है? थर्ड पीरियड से, लेकिन सबका ग्रुप अलग-अलग है। मेरे मित्र आप सभी ने पढ़ा है, क्या पढ़ा है कि गुरुजी अगर किसी भी आवर्त में हम, अगर किसी भी आवर्त में हम किस, कहां पे सर, आवर्त में अगर हम कहां जा रहे हैं, बाएं से दाएं, बाएं से दाएं, तो हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं सर बाएं से दाएं जाने पर परमाणु आकार, बाएं से दाएं जाने पर परमाणु आकार क्या होता है? घटता है। परमाणु आकार क्या होता है? घटता है। तो मेरे मित्र एल्यूमिनियम आपका सबसे बाएं है, सिलिकॉन इसके बाद है, सिलिकॉन के बाद फास्फोरस और फास्फोरस के बाद सल्फर। सबसे दाएं में कौन है? आप कहिएगा सर सल्फर। तो इसका जो परमाणु आकार होगा वो क्या होगा? आप कहिएगा सर सबसे छोटा, सबसे क्या होगा? छोटा होगा। और एल्यूमिनियम सबसे सर क्या है सर? दाएं में है, सॉरी सबसे बाएं में ये है और सबसे दाएं में आपका ये है। तो सर दाएं गए तो हमने बोला बाएं से दाएं जाएगा तो परमाणु आकार घटेगा, तो सबसे दाएं में ई है, आप कहिएगा सबसे छोटा। और सबसे बाएं में कौन है? एल्यूमिनियम। तो एल्यूमिनियम का आकार क्या होगा सर? सबसे बड़ा होगा। क्या होगा? सबसे बड़ा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो मेरे मित्र अगर आपको पीरियोडिक टेबल से सवाल इस तरह के मिलेंगे तो थोड़ा सा लॉजिक तो आपको लगाना होगा, अदरवाइज अगर आपको प्रॉपर्टीज याद है पीरियड और ग्रुप दोनों का, तो सवाल करने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, बहुत ही सरल सा सवाल, इससे आसान सवाल और कुछ नहीं हो सकता। कहा जा रहा है एक तत्व के आइसोटॉप की द्रव्यमान संख्या दो सौ अंठानवे है, मतलब ए हमारा दो सौ अंठानवे है। फिर कहा जा रहा है कि यदि इसके नाभिक में एक सौ छियानवे न्यूट्रॉन है, एन की संख्या एक सौ छियानवे है, तो इसकी परमाणु संख्या क्या होगी? आप कहेंगे सर परमाणु संख्या जेड से रिप्रेजेंट होता है और बराबर होता है प्रोटॉन की संख्या के, क्या बराबर होता है चला? प्रोटॉन की संख्या के। तो किसी भी तरीका से प्रोटॉन की संख्या निकाल ले तो परमाणु संख्या पता चल जाएगा। आप कहिएगा बिल्कुल। आप कहेंगे कि सर आपने पीछे ही तो पढ़ाया है कि A equal to P plus N होता है, यानी कि द्रव्यमान संख्या प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या के योग के बराबर होता है। क्वेश्चन में द्रव्यमान संख्या दो सौ अंठानवे दिया हुआ है चला, क्वेश्चन में द्रव्यमान संख्या कितना दिया हुआ है? दो सौ अंठानवे। प्रोटॉन निकालना है, न्यूट्रॉन एक सौ छियानवे है। क्या कहोगे गुरुजी? प्रोटॉन इक्वल टू दो सौ अंठानवे माइनस एक सौ छियानवे हो, आठ में से छह गया दो, नौ जीरो एक सौ दो हो गया। प्रोटॉन की संख्या एक सौ दो, एटॉमिक नंबर प्रोटॉन की संख्या के बराबर, तो जेड इक्वल टू क्या होगा? आप कहिएगा एक सौ दो। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो।
कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। देखिए सर अगला क्वेश्चन, बड़ा ही सरल सा सवाल कि ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पाइरुवेट में विखंडन कहां पे होता है। मेरे मित्र ध्यान में रखेंगे कि जब हम लोग बात करते हैं श्वसन की प्रक्रिया का, तो श्वसन की प्रक्रिया के दौरान पचे हुए भोजन से क्या होता है, ऊर्जा निष्कासित होता है। अब पचे हुए भोजन से जो ऊर्जा निष्कासित होगा तो यहां पे हम लोग दो प्रक्रिया पढ़ते हैं, एक एनारोबिक और एक एरोबिक। एनारोबिक का मतलब होता है कि वैसी श्वसन की प्रक्रिया जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में हो, और ये बेसिकली कहां पे होता है सर, साइटोप्लाज्म में, कोशिका द्रव में होता है। और मेरे मित्र साइटोप्लाज्म में जो होता है तो यहाँ पे क्या होता है, तो सर यहाँ पे ग्लूकोज हमारा किसमें बदल जाता है, पायरुविक एसिड में बदल जाता है। लेकिन जब वो हमारा पायरुविक एसिड कहां जाता है सर, माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है, तो वहां पे वो पूर्ण रूप से विघटित हो जाता है, पूर्ण रूप से विघटित हो जाता है, और हम लोग क्या कहते हैं सर, हमको ऊर्जा प्राप्त होती है। मतलब ये हुआ कि सर कंप्लीट ब्रेकडाउन ग्लूकोज का कहां पे होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में, जबकि पार्शियली ब्रेकडाउन कहां पे होता है, साइटोप्लाज्म में, और साइटोप्लाज्म में ही ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है तो पायरुविक एसिड मिलता है। मतलब सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आप कहेंगे सर माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोला जाता है, power house of the cell, इसीलिए क्योंकि यहां पे ग्लूकोज का पूर्ण रूप से विघटन हो जाता है और आपको क्या मिलती है सर, तो 36 एटीपी के रूप में ऊर्जा मिलती है। ध्यान में रखिएगा कि जो एटीपी है इसका फुल फॉर्म एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट होता है, एडीपी एडिनोसिन डाइफॉस्फेट होता है। केंद्रक मेरे मित्र कोशिका का जो संपूर्ण प्रक्रिया को नियंत्रित करने वाला भाग होता है वो केंद्रक कहलाता है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कोशिकांग है, सेल ऑर्गेनेल्स है। Next question sir, question number 11, बड़ा ही सरल सा सवाल कि पीतल निम्न में से किससे बनी एक मिश्र धातु है। आप कहिएगा गुरुजी जब भी ब्रास यानी कि पीतल की बात की जाएगी, ब्रास यानी कि पीतल की बात की जाएगी, हम सभी क्या कहेंगे कि सर ये जो है ये कॉपर प्लस जिंक का मिश्रण होगा। लेकिन अगर बात की जाएगी ब्रॉन्ज की, अगर बात की जाएगी ब्रॉन्ज की यानी कि कांसा की या कांस्य की, तो आप सभी कहेंगे कि गुरुजी ये जो ब्रॉन्ज है ये कॉपर प्लस टीन का मिश्रण होगा। चेला जी आपसे पूछा जा रहा है ब्रास किसका मिश्रण है, आप कहेंगे तांबा और जस्ता। सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन के ध्यान दीजिएगा कि यहां पे तांबा और टीन भी दिया हुआ है, तो तांबा और टीन किसके लिए हो जाएगा, ब्रॉन्ज के लिए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 कि एक परिवार ने एक महीने में 320 इकाई ऊर्जा का उपयोग किया, यह ऊर्जा जूल में कितना होगा। चला अभी जस्ट बताए हैं कि एक के डब्ल्यू एच एक यूनिट के बराबर होता है। अब ये जो परिवार है ये 320 यूनिट ऊर्जा खत्म किया है, तो जाहिर सी बात है कि ये 320 यूनिट ऊर्जा जूल में कितना होगा, तो आप कहिएगा 320 गुना सर 3.6 इंटू टेन टू the power six करेंगे। मेरे मित्र 320 और 3.6 को गुना कीजिएगा ग्यारह सौ बावन होगा, ग्यारह सौ बावन into ten to the power six joule. सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 कि एक लंबवत फेंकी गई गेंद 10 सेकंड बाद पृथ्वी पर लौट आती है, फेंके जाने की गति बताइए यदि g इक्वल टू 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो। मेरे मित्र आप सभी ध्यान देना, यहाँ पे बहुत ज्यादा दिमाग हमको नहीं लगा, सीधा कैलकुलेशन है सर, 10 गुना 10 100 आंसर आ जाएगा। आप कहोगे कैसे? मेरे मित्र ऐसे कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक लंबवत फेंकी गई गेंद, अगर किसी वस्तु को हम ऊपर फेंक रहे हैं और सर ये ऊपर जा रहा है तो कुछ ना कुछ मैक्सिमम हाइट को कवर करेगा। अब मैक्सिमम हाइट को कवर करने के बाद ये फिर से क्या होगा सर, नीचे आ जाएगा। यानी कि इसका ऊपर जाएगा, मैक्सिमम हाइट को कवर करेगा तो भी इसका कुछ देर के लिए वेग जीरो होगा, और जब वेग जीरो होगा तो सर ये नीचे आना शुरू हो जाएगा। तो मेरे मित्र नीचे भी आएगा तो इसका अंतिम वेग क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और आप सभी क्या कहेंगे कि गुरुजी हम लोगों ने पढ़ा है v equal to U minus G T होता है जब ऊपर फेंका जाए तब। आपके क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि वो पृथ्वी पर लौट आती है, मतलब अंतिम वेग जीरो हो जाता है। U हमको निकालना है, g का वैल्यू 10 है, टाइम इसको 10 सेकंड लगता है सर ऊपर जाके नीचे आने में सर। तो आप कहेंगे सर ये माइनस यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस सौ, और ये यहाँ से हम काट देंगे तो u इक्वल टू हमारा सीधे 100 मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। इसलिए हमने आपको बोला ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, 10 गुना 10 सौ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होना। आइए बात करते सर अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14। अच्छा, बहुत सारे मित्र के मन में चल रहा होगा कि गुरुजी इस क्वेश्चन में तो ऊपर जाने और नीचे आने में लगा कुल समय है। तो मेरे मित्र आपके क्वेश्चन में इस तरह का कोई जिक्र नहीं किया गया। और ध्यान दीजिएगा, ऊपर जाने और नीचे आने में लगा समय बराबर होता है, क्योंकि इसको ऊपर जाके नीचे आने में लगा समय 10 सेकंड है, तो जाहिर सी बात है कि जब दोनों समय बराबर है तो हम दो से डिवाइड कर सकते हैं, ऊपर जाने में 5 सेकंड, नीचे आने में 5 सेकंड। और अगर इस हिसाब से चलेंगे तो सर ये 50 सेकंड होगा, सॉरी 50 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे टी का वैल्यू हमको 5 रखना होगा, 50 आपके कहीं ऑप्शन में ही नहीं है। तो railway का इस क्वेश्चन में बेसिकली एक कंट्राडिक्शन रहता है, हम लोग ऊपर जाके नीचे आने वाला रूल लगा लेते हैं जबकि ऐसा वो कुछ नहीं करता है। ये सब चीज थोड़ा ध्यान दीजिएगा ताकि कंफ्यूजन ना रहे। आइए नेक्स्ट सवाल, क्वेश्चन नंबर 14, बड़ा ही सरल सा सवाल है। एक ध्वनि तरंग में 3.5 किलो हर्ट्ज की आवृत्ति है और इसका तरंगदैर्ध्य 0.1 मीटर है, तो इसे 700 मीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा? बहुत सरल क्वेश्चन है चेला। आपके क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि ध्वनि तरंग में 3.5 किलो हर्ट्ज की आवृत्ति है, मतलब फ्रीक्वेंसी कितना है, न्यू कितना है सर, 3.5, 3.5 के एच जे, के एच जेड किलो हर्ट्ज। याद रखिएगा ये हर्ट्ज में कितना होगा, तो आप कहेंगे 3.5 point five into ten to the power three hertz हो जाएगा। क्या है तो सर एक किलो हर्ट्ज एक हजार हर्ट्ज के बराबर होता है, तो एक हजार को तो टेन टू द पावर थ्री लिख सकते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल। चला जी लेमडा तरंगदैर्ध्य कितना है, 0.1 मीटर, डिस्टेंस कितना कवर करना है सर 700 मीटर। क्या पूछा जा रहा है आपसे, टाइम कितना लगेगा। चला जी आप हमको ये बताइए कि डिस्टेंस मालूम है आपको, और टाइम आपसे पूछा जा रहा है, और ये जो आपको यहाँ पे वैल्यू दिया हुआ है ये कहीं ना कहीं किस चीज को निकालने के लिए दिया हुआ है, तरंग के वेग को निकालने के लिए दिया हुआ है। तो तरंग का वेग निकल जाएगा तो आपको कितना समय लगा 700 मीटर दूरी कवर करने में ये पता नहीं चलेगा। आप कहेंगे 100% चलेगा, तो चला काहे लगी इतना टेंशन में हो, V equal to nu into lambda लगाओ, यानी कि आवृत्ति गुना तरंग दैर्ध्य लगाओ। तरंग का वेग तरंग के आवृत्ति और तरंग दैर्ध्य के गुणनफल के बराबर होता है। आप कहेंगे सर बिल्कुल, तो चला जी न्यू कितना है, आप कहिएगा 3.5 point five into ten to the power three, और साथ में आपका लेमडा कितना है सर 0.1, पॉइंट हटा दीजिए चला जी, ये यहां हो जाएगा। आप क्या कहिएगा सर यहां से भी पॉइंट हटाइएगा तो ये 100 हो जाएगा और ये हो जाएगा 35 गुना ये जो नीचे 100 है इसको हम 10 टू द पावर 2 लिख सकते हैं, ऊपर ले जाएंगे तो आप कहिएगा माइनस में होगा, तो ये 10 टू द पावर 3, ये आपका 10 to the power minus two, plus minus minus होगा चला, आप कहोगे सर 3 में से 2 जाएगा 1 बचेगा। मेरे मित्र 35 गुना 10 पर पावर 1 है तो किसी भी चीज पर पावर 1 होगा तो वैल्यू कितना होगा, तो सर जितना पे पावर है मतलब 10 पे पावर 1 है तो वैल्यू कितना होगा, 10 से ना होगा। अगर 10 पे पावर 0 रहता तो वैल्यू 1 होता, लेकिन अगर किसी नंबर पे पावर 1 है तो वैल्यू जितना नंबर पे है सर वही है। आप कहेंगे सर ये गुना होके हो जाएगा 350 मीटर पर सेकेंड, यानी कि तरंग का वेग कितना है चला, तरंग का वेग गुरुजी 350 मीटर पर सेकंड है। इसको कितना चलना है सर, सर 700 मीटर। क्या कहिएगा कि गुरुजी स्पीड इक्वल टू डिस्टेंस बटा टाइम होता है। स्पीड इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस बटा टाइम होता है, और हम लोग कहेंगे S T equal to T D हो जाएगा और टी इक्वल टू डी बटा एस हो जाएगा। डी कितना है 700, एस कितना है 350, काट देंगे तो कितना हो जाएगा सर 2 सेकेंड। हम 2 मीटर लिख रहे हैं, सॉरी, कितना हो जाएगा चला 2 सेकेंड। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए सर। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 15 क्या कहा जा रहा है कि निम्नलिखित का सही उत्तर के साथ मिलान कीजिए। कार्य, बैटरी, शक्ति, माइक्रोफोन, और यहाँ पे चार गो ऑप्शन दिया हुआ है, रासायनिक ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा में। चला यहाँ पे जो कार्य दिया हुआ है तो आप क्या कहोगे कि सर ये तो डी के साथ मिल जाएगा, क्या है तो डी में जूल लिखा हुआ, कार्य का यूनिट क्या होता है, जूल होता है। बैटरी सर ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है तो ए वाला इसके साथ मिल जाएगा। और जो शक्ति है इसको जनरली हम लोग किलोवाट घंटा यहाँ पे कहते हैं, तो आप कहेंगे सर ये सी के साथ मिल जाएगा। और माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करेगी तो बी के साथ मिल जाएगा। तो देख लीजिए एक डी, दो ए और थ्री सी और फोर बी। आप कहेंगे सर पहली ऑप्शन में। मेरे मित्र आपके एएलपी एग्जाम में मिलान वाला क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है और ये मिलान वाला क्वेश्चन आपका तभी सॉल्व होगा जब फिजिक्स और केमिस्ट्री का बेसिक नॉलेज आपका क्लियर होगा। तो अगर आप अभी से तैयारी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं इन सभी चीजों का आप खास ख्याल रखिएगा, वरना कुछ मित्र आप में से तो ऐसे भी हैं जो लगातार नीचे कमेंट करते रहते हैं, ग्रुप डी 2022 का चलाइए क्वेश्चन, ग्रुप डी 2022 का क्वेश्चन सॉल्व करवाइए। अरे भाई हमने आपसे वादा करा है कि एएलपी का समग्र तैयारी करवाएंगे, तो यहाँ पे आपको पहले शिफ्ट वाइज क्वेश्चन देख लेना है। पहले मैंने आपको अपने स्ट्रेटजी में बताया था, पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देख लेना है ताकि हमको एक आइडिया लग सके कि क्वेश्चन किस लेवल का पूछा गया है पीछे। और अभी फिर 2022 का इसके बाद जो देखेंगे ग्रुप डी का क्वेश्चन, तो हमको ये आइडिया लगेगा कि कितना से कितना परिवर्तन हुआ है। तो आप लोग समझते नहीं हैं, आप लोग आएंगे नीचे कमेंट करेंगे 2022 का कराइए, 2022 का कराइए, ये हम नहीं देखेंगे, ये हम नहीं देखेंगे। मेरे मित्र, ये सब चीज़ हमारे लिए है कि आपके लिए है कि आपको क्वेश्चन का लेवल पता चले, क्वेश्चन का नेचर पता चले, क्वेश्चन के लैंग्वेज को समझ पाओ। तो आप क्रम से चलेंगे तो तैयारी आपकी बेहतर होगी, क्रम से नहीं चलेंगे तो तैयारी आपका अलबलाने टाइप हो जाए। इस बात का आप खास ख्याल रखिए। बहरहाल आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, सर सेम है, इंग्लिश हिंदी हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है सर। आगे हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन 16 नंबर, बड़ा ही सरल सा सवाल कि विरंजक चूर्ण को जल में मिश्रित करने पर कौन सी गैस निष्कासित होगी। आप कहेंगे सर विरंजक चूर्ण की बात की जा रही है, ब्लीचिंग पाउडर की बात की जा रही है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं C A O C L two, calcium hypochlorite. और जब इसको जल में मिक्स किया जाएगा तो क्लोरीन गैस निकलेगी। सीधा सीधा आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए सर नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर 17, कहा जा रहा है कि एक समरूप श्रृंखला के सभी सदस्यों का एक ही समान फॉर्मूला द्वारा प्रतिनिधित्व किया जाता है। बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से गलत सूत्र चुने। एल्केन के लिए C N H two N plus two, sir general formula सही है। एल्कीन के लिए sir C N H two N plus one दिया हुआ है, जबकि ये क्या है सर, ये गलत है। एल्कीन के लिए क्या होगा सर, एल्कीन के लिए C N H two N हो जाएगा, जबकि alkyne C N H two N minus two ये सही है। क्या कहा जा रहा है तो sir alkyne C N H two N minus two, यहां पे आपको क्या चुनना है सर, प्रतिनिधित्व किया जा सकता है। निम्नलिखित में से गलत सूत्र चुने। गलत सूत्र तो आपका एल्कीन का है, तो देख लीजिए पहला ऑप्शन में एल्केन, यहाँ पे एल्काइन दिया हुआ है सर, तो alkyne C N H two N minus two ठीक है, alkane C N H two N plus two और एल्काइन यहाँ पे C N H two N minus two, ये भी ठीक है सर। अच्छा ये थोड़ा एल्काइन एल्केन में ये थोड़ा इंग्लिश वर्जन में इसका ये हो गया है, चला इधर उधर हो गया है, आपको परेशान नहीं होना। एल्केन का general formula C N H two N plus two, alkene C N H two N होगा। एक बात तो पक्का है कि एल्कीन का गलत दिया हुआ है फॉर्मूला, एल्काइन का C N H two N minus two है। अब देखो पहला ऑप्शन में एल्काइन है तो C N H two N minus two सही है, alkane C N H two N plus two सही है, alkene C N H two N plus three ये गलत है सर, और alkane C N H two N plus two ये भी यहाँ पे सही है। मतलब क्या हुआ सर कि हमारे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, जो गलत है वही हमारा क्या है सही आंसर, क्योंकि हमको क्या करना था तो सर गलत कथन को ही चुनना था, गलत सूत्र को ही क्या करना था, चूज करना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 17। अच्छा रिपीट हुआ है हिंदी इंग्लिश, चूंकि पीपीटी एक में नहीं अट रहा होगा, नहीं एडजस्ट हो रहा होगा, तो इसीलिए उसको रिपीट कर दिया गया है, तो आप परेशान नहीं होंगे, अगले सेशन में हम लोग इसको ठीक कर देंगे। 18 नंबर क्वेश्चन कि संक्रमण तत्वों के निम्नलिखित में से कौन सा कथन सर्वाधिक उपयुक्त है। मेरे मित्र मैंने कई बार बताया है कि संक्रमण तत्व वैसे तत्व होते हैं जिसका बाहर का दो कोष क्या होता है सर, अपूर्ण होता है, खाली होता है। तो आप कहेंगे सर ये बात तो हमारे पहले ही ऑप्शन में है, तो बिल्कुल आपकी इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ध्यान में रखिएगा संक्रमण तत्व को ही हम लोग ट्रांजिशन एलिमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं सर? ट्रांजिशन एलिमेंट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है सर, क्वेश्चन नंबर 19, और ये क्वेश्चन भी मैंने आपको कई बार करवाया है। अगर आप हमारे पुराने मेंबर हैं अपने इस परिवार के, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कोई दिक्कत नहीं रहा होगा। और मेरे मित्र इस क्वेश्चन का आंसर मैं आप सबों के ऊपर छोड़ता हूं, सही आंसर क्या होगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अदरवाइज मैं सर बहुत ही जल्द समरूप अंग, समरूप अंग और समजात अंग क्या होते हैं इस पे सर एक वीडियो आप सबों के सामने लाऊंगा। लेकिन इससे पहले मैंने आपको चूंकि ये बताया है पहले से, तो मैं जानना चाहूंगा कि आप लोगों को याद है या नहीं है, एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज के सेशन में इतना ही क्वेश्चन को रखेंगे सर, मिलते हैं हम लोग फिर अपने अगले वीडियो सेशन में। उससे पहले ये उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको सेशन अच्छा लगा तो सेशन को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, और हाँ अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, ताकि इस तरह के एग्जाम रेलेवेंट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप उसको सबसे पहले देख पाओ। मिलते हैं फिर अगले सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice day.